गाइस आज की वीडियो में मैं आपको capital now यानी कि जो पर्सनल लोन एप्लीकेशन है guys personal loan app capital now, उस एप्लीकेशन की मदद से मैं आपको loan के लिए अप्लाई करके दिखाने वाला हूं और उसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल्स भी बताऊंगा, क्या इंटरेस्ट रेट है, क्या इसमें एलिजिबिलिटी है, ऐसे करके गाइस पूरी डिटेल्स और इसमें अप्लाई की प्रोसेस भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको इसमें loan के लिए अप्लाई करने के लिए इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप इसे प्ले स्टोर पर डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको सिंपली प्ले स्टोर को ओपन करना है, यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर आना है और capital now लिखकर सर्च करना है। कुछ एप्लीकेशंस आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगी। तो इनमें से आपको जो ये वाली एप्लीकेशंस यहाँ पर देखने को मिल रही है इस personal loan app capital now, आपको इस पर क्लिक करना है। ये एप्लीकेशंस कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। तो आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल जैसे ही कर लोगे तो आपको गाइस इसको ओपन करना है। लेकिन मैं आपको इसके बारे में पहले कुछ डिटेल्स बता देता हूं, उसके बाद में हम जो है यहाँ पर इसको ओपन करके अप्लाई की प्रोसेस देखेंगे। तो गाइस अगर इस एप्लीकेशन के मैं बारे में आपको कुछ डिटेल्स बताऊं तो अगर इसकी रेटिंग की और रिव्यूज़ की बात करें तो इसमें 8000 से ज़्यादा लोग इसमें रिव्यूज़ दे चुके हैं और 3.9 इसकी रेटिंग है, मतलब 3.9 की रेटिंग है जो कि काफ़ी बढ़िया है। अगर इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स की अगर बात करें तो 5 लाख से ज़्यादा लोगों ने इसे डाउनलोड कर लिया है, तो काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है। अगर मैं यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करूँ, काफ़ी सारे पॉजिटिव रिव्यू इसमें हमें देखने को मिलते हैं, उसके साथ में नेगेटिव रिव्यू भी देखने को मिलते हैं, लेकिन वो बहुत कम है और पॉजिटिव रिव्यू काफ़ी ज़्यादा है। इसका मतलब है इसकी काफ़ी यूजर्स को इस एप्लीकेशन से loan मिला भी है। तो अगर हम इस एप्लीकेशन की डाटा सिक्योरिटी पर चलें और देखेगा इसकी डाटा सेफ्टी होती है इसमें या फिर नहीं होती है, कौन से डाटा ये शेयर करते हैं और कौन से डाटा ये कलेक्ट करते हैं। तो अगर गाइस इस एप्लीकेशन में डाटा शेयर करने की बात करें तो काफ़ी सारा डाटा ये शेयर करती है, जिसके पर्सनल इन्फॉर्मेशन और फाइल्स एंड डॉक्स, कुछ इस तरह से ये परमिशन मतलब ये जो इन्फॉर्मेशन है ये शेयर करती है अदर एप्लीकेशंस या थर्ड पार्टी कंपनीज को, कंपनीज और ऑर्गेनाइजेशंस को। तो ये आप देख लीजिए। अगर बात करें डाटा कलेक्ट करने की तो कुछ डाटा ये कलेक्ट भी करती हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो ईजिली। अगर इनसे रिक्वेस्ट करें कि डाटा डिलीट कर दीजिए तो ऐसा हो सकता है, you can request that data be deleted, data delete कर देंगे। तो अगर हम यहाँ से बैक आएँ और इस एप्लीकेशन का अबाउट दिस फीचर देखते हैं, उसके बाद में अबाउट दिस ऐप पर मैं क्लिक करके आपको पहले कुछ डिटेल्स बताऊंगा, उसके बाद में इसकी मैं अप्लाई की प्रोसेस देखेंगे। तो अबाउट दिस ऐप पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर guys fastest personal loan app line of credit for salaried individual across India. India में यहाँ पर आपको loan प्रोवाइड करती है। अगर आप इंडियन सिटीजन है तो आप इसमें loan अमाउंट ले सकते हो ईजिली। अगर हम यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करके अगर देखेंगे तो गाइस ये एनबीएफसी पार्टनर के साथ भी पार्टनरशिप में है, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है कि RBI registered NBFC lending partners है इनके काफ़ी सारे। तो अगर हम यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखें तो वाई capital now इसमें आपको जो है गाइस इंस्टेंट पर्सनल loan मिलेगा ऑनलाइन, और वो भी टेन मिनट से दस मिनट के अंदर में आपको मिल जाएगा। फ्लेक्सिबल जो है रीपेमेंट रहेगी, टेन्योर अप टू बारह मंथ तक का बन सकता है।
नो प्री क्लियर चार्जेस रहेगा, कोलेट्रल फ्री है ये और अनसिक्योर्ड लोन है और नो हिडन चार्जेस है इसमें। अगर एलिजिबिलिटी की बात करें गाइस तो एलिजिबिलिटी में आप एक इंडियन सिटीजन होने चाहिए और आपकी एज जो है गाइस कम से कम यहाँ पर 21 ईयर होनी चाहिए, उससे ज़्यादा ही होनी चाहिए, कम से कम 21 है उससे ज़्यादा आपकी एज होनी चाहिए। अगर मिनिमम मंथली सैलरी की बात करें तो पच्चीस हज़ार आपकी सैलरी होनी चाहिए, उससे ज़्यादा ही होनी चाहिए, ये मिनिमम है गाइस। अगर यहाँ पर डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड की बात करें कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए तो यहाँ पर पैन कार्ड, आधार कार्ड और एक रिसेंट पे स्लिप और एक सैलरी स्लिप आपको चाहिए salary credit to bank statement, bank statement आपको चाहिएगा तीन मंथ्स का, तो आप देख लीजिए। और present address proof, address proof में आप आधार कार्ड वगैरह दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको ज़्यादातर। अगर यहाँ पर देखें गाइस तो लोन अमाउंट आपको अगर लोन अमाउंट की बात करें तो दस हज़ार से लेकर डेढ़ लाख तक का लोन अमाउंट आप यहाँ से ले सकते हो। रीपेमेंट जो ड्यूरेशन रहेगी वो सिक्सटी फाइव डेज से लेकर बारह मंथ तक की बनेगी। एनुअल जो इंटरेस्ट रेट रहेगा गाइस वो चौबीस परसेंट से छत्तीस परसेंट रहेगा। प्रोसेसिंग फीस इसमें अगर आप देखोगे तो दो परसेंट से दस परसेंट तक रहेगी, वो आपके लोन अमाउंट पर डिपेंड करेगा। जितना आपका लोन अमाउंट रहेगा उसके हिसाब से यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी। एक एग्जाम्पल प्रोवाइड कर रखा है दस हज़ार का, इसमें कुछ डिटेल्स वगैरह प्रोवाइड कर रखी है, ये आप देख सकते हो ईजिली। अगर हम यहाँ पर देखें तो दो तीन इसमें रीपेमेंट होंगी, मतलब मंथली पेमेंट इसमें जो दो तीन ई एम आई बनेगी वो ई एम आई आप यहाँ से देख सकते हो ईजिली। और भी अगर मैं यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके देखूँ तो बस इतनी ही डिटेल्स है, यहाँ पर इन्होंने हमें इतना ही प्रोवाइड कर रखा है। आप यहाँ पर आके और भी डिटेल्स यहाँ से देख सकते हो ईजिली। मैं यहाँ पर बैक चलता हूँ और अभी हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और इसमें जो है लोन के लिए अप्लाई करके देखेंगे कि क्या क्या प्रोसेस है। capital now करके कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा। अभी आपको यहाँ पर कुछ परमिशंस लेगा तो आपको नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको फिनिश पर क्लिक कर देना है। मैं फिनिश पर क्लिक करूंगा, उसके बाद में कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद में गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको वहां पर एंटर करना है। ओटीपी को जैसे ही वेरीफाई कर लोगे गाइस, यहाँ पर आपसे अभी एक तो गाइस यहाँ पर जो है लॉगिन करने की बोलेगा, जिसकी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सोशल लॉगिन में आप जीमेल अकाउंट से लॉगिन कर सकते हो। और यहाँ पर एक और चीज़ इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखी है, तो मैं जीमेल अकाउंट से लॉगिन करूंगा गाइस। आप जीमेल अकाउंट पर जैसे ही क्लिक करोगे तो होगा क्या कि आपके मोबाइल में जितने भी जीमेल अकाउंट होंगे सारे ओपन हो जाएंगे। जिससे भी आप लॉगिन करना चाहते हो इसमें आप लॉगिन कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर अपने जीमेल अकाउंट से लॉगिन करता हूँ। उसके बाद में आपके सामने दो ऑप्शंस आएंगे, बेसिक डिटेल्स और प्रोफेशनल डिटेल्स। यहाँ पर आपको सबसे पहले बेसिक डिटेल्स पर क्लिक करके बेसिक डिटेल्स एंटर करनी है, उसके बाद में प्रोफेशनल डिटेल्स आपको एंटर करनी है। तो अगर मैं बेसिक डिटेल्स पर क्लिक करूंगा यहाँ पर तो इसमें कुछ डिटेल्स हमसे पूछ रहा है, तो वो डिटेल्स मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या आपको यहाँ पर एंटर करना है। आपको फर्स्ट नेम एंटर करना है, जो आपके पैन कार्ड पर हो वही नेम आपको एंटर करना है, लास्ट नेम एंटर करना है, आपको डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, जेंडर एंटर करना है, मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ पर एंटर करनी है, एक अल्टरनेट ईमेल आपको यहाँ पर एंटर करनी है और एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर। ये दोनों ही आपको एंटर करने हैं गाइस, अलग अलग जो हमने वहाँ पर फिलअप किए वो तो है ही गाइस, लेकिन और अल्टरनेट आपको एंटर करनी है, मतलब एक और। अगर करंट लोकेशंस आपको यहाँ पर एंटर करनी है, यहाँ पर एरो वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके आप कर सकते हो ईजिली। अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको रेसिडेंट्स टाइप यहाँ पर एंटर करना है। और भी अगर मैं यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करूँ तो एक और चीज़ यहाँ पर प्रोवाइड कर रखी है कि how do you know about C N, ये कुछ है तो आप इसे देख लीजिए। तो ये डिटेल्स मैं यहाँ से फिलअप करता हूँ और गाइस यहाँ पर प्रोफेशनल डिटेल्स पर क्लिक करता हूँ। गाइस वहाँ पर जैसे ही आप बेसिक डिटेल्स एंटर कर दोगे उसके बाद में आपको प्रोफेशनल डिटेल्स एंटर करना है। मेरी वहाँ पर जो गाइस ईमेल पर ओटीपी नहीं आ रहा था तो मैं वहाँ पर बेसिक डिटेल से आगे नहीं बढ़ पाया, लेकिन गाइस आपको ओटीपी आ जाएगा। या थोड़े टाइम के गाइस कुछ इश्यूज होते हैं तो वो फिक्स हो जाएंगे थोड़े टाइम में। तो आपको वहाँ पर ओटीपी वगैरह फिलअप करना है। आपकी अल्टरनेट ईमेल भी जो है गाइस वेरीफाई होगी, उसके बाद में ही आप आगे बढ़ पाओगे। उसके बाद में प्रोफेशनल डिटेल्स पर आप क्लिक करोगे, कुछ डिटेल्स आपसे वहाँ पर लेंगे, जैसे कि आपके जो कंपनी का नेम वगैरह है गाइस, अगर आप सैलरी पर्सन है या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड है, ऐसे करके कुछ डिटेल्स, तो वो आप वहाँ पर फिलअप कर लीजिए। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। आप जो भी loan के लिए एलिजिबल होंगे यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। जैसे कि यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है कि जो करंट एलिजिबिलिटी लिमिट है वो डेढ़ लाख की ही है। यहाँ से आप माइनस पर क्लिक करके कम कर सकते हो, प्लस पर क्लिक करके ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पर इसे ऐसे भी करके आप यहाँ पर जो है कम कर सकते हो अपनी लिमिट। यहाँ पर जो भी आपको बेटर लगे, अपना जो टेन्योर है उसको भी आप कम ज़्यादा कर सकते हो आपके हिसाब से। तो ये आप देख लीजिए। उसके बाद में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कुछ इस तरह से पेज आएगा। इसमें आपको loan अप्लाइड करना है। उसके बाद में अपलोड डॉक्यूमेंट्स होगा, एड रेफरेंसेस होगा इसमें, और रेडी फॉर डिसबर्सल होगा और loan जो है डिसबर्स हो जाएगा। ऐसे करके कुछ चार पांच स्टेप्स आपसे कैसे पूछी जाएंगी, तो उन स्टेप्स को आपको फॉलो करना है और आपका loan अमाउंट इजीली जो है अप्रूव्ड हो जाएगा। उसके बाद में कुछ इस तरह से ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको जो भी loan अमाउंट होगा उसकी आपकी फर्स्ट ईएमआई, सेकंड ईएमआई देखने को मिलेगी, और अगर आप फुल loan एक साथ पे करना चाहते हो तो वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस एप्लीकेशन के बारे में मैं जो भी डिटेल्स मैं आपको बताना चाहता था सारी मैंने आपको बता दी है। मैं आपको अप्लाई करके भी दिखाता गाइस, लेकिन वहाँ पर मेरी एप्लीकेशंस आगे नहीं बढ़ पा रही थी, तो उसके लिए गाइस मैं माफ़ी चाहता हूँ। बाकी आपका जो loan अमाउंट है वो आपको ईजिली मिल जाएगा अगर आप इसके लिए एलिजिबल हो तो। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियो गाइस आपको मिलती रहे।